आज हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 11 क्योंकि आपकी वर्कशीट आई नहीं थी, इस वजह से ये अभी worksheet नंबर 11 ही चल रही है। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, सब्जेक्ट डाल देंगे, अपना क्लास, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, ये सब चीज़ें आप लोग लिख लेंगे। इंग्लिश मीडियम में भी आई है, मैं आपकी बना रही हूँ, आप लोग ले लेंगे, ओके। चलिए तो पढ़ना शुरू करते हैं। इसके अलावा जो आपकी परसों की मैंने बनाई नहीं थी वो भी मैं बना रही हूँ, तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं, क्योंकि मैंने सिर्फ आंसर आपको बता दिए थे ना। अगर आप लोग उसको पढ़ना चाहते हैं कि उसमें हमने क्या पढ़ा है तो उसकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे दूँगी, तो आप लोग पढ़ लेंगे, क्योंकि मेरा एग्ज़ाम था सो मैं कर नहीं पाई। चलिए कोई बात नहीं, शुरू करते हैं। आज हम धातुओं के अन्य भौतिक गुणों के बारे में जानेंगे। यानी आज हम क्या जानेंगे कि जो धातु होते, देखिए आपको मैंने बता दिया था, अच्छा नहीं बताया था क्योंकि वो वर्कशीट हमने पढ़ी नहीं है। दो प्रकार की चीज़ें होती हैं, एक वो होती है जो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती है और एक वो होती है जो good bad conductor of electricity होती है। ठीक है, धातु उन्हें कहा जाता है जिसे लोहा है ना, जिसके अंदर से बिजली पार हो जाए। हम्म पिछली वर्कशीट में यही चीज़ आपको बताई गई थी कि जो धातु होती है वो क्या होती है, उसमें आवाज़ आती है, वो कठोर होती है और उसके जो है वो शाइनी होती है, वो चमकदार होती है। हम्म तो आज उसी चीज़ को हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, अब यहाँ क्या लिखा है देखिए, धावनिक, ठीक है, यानी उसके अंदर से आवाज़ आती है। अब देखिए धातु से बनी वस्तुओं को जब कठोर सतह से टकराया जाता है तो एक रिंग ध्वनि उत्पन्न होती है, इसीलिए धातुओं को ध्वनिक कहते हैं। ठीक है ना, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे ये आपकी बेल, जब हम इसको किसी दूसरे कठोर धातु से टकराते हैं तो आवाज़ आती है ना, इसके अंदर भी एक कठोर धातु होता है, वो जब एक दूसरे से टकराते हैं तो आवाज़ आने लगती है। एक चम्मच से स्टील के गिलास व लकड़ी के दरवाजे पर चोट करें, दोनों की ध्वनियों को सुने और अंतर करें। अब आप क्या देखेंगे कि जब आप किसी लकड़ी के दरवाजे को बजाएंगे ना तो आवाज़ इतनी तेज़ या इतनी अलग, मतलब वो अलग आवाज़ होगी, हम्म, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये चीज़ जो है ये धात्विक नहीं है। ठीक, वहीं आप स्टील को या किसी गिलास को या किसी भी मतलब स्टील की चीज़ को या लोहे की चीज़ को बजाएंगे तो उसकी एक अलग ही आवाज़ आएगी। ठीक है, तो अब आप देख सकते हैं, अब यहाँ लिखा है विद्युत सुचालक या कुचालक। तो अब क्या मतलब है यहाँ देख लेते हैं। देखिए विद्युत माने क्या हो गया आपका इलेक्ट्रिसिटी, हम्म, सुचालक जो गुड हो और कुचालक जो ना गुड हो, यानी जिसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी ना पास हो। चलिए देख लेते हैं, इस गुण को एक गतिविधि द्वारा समझते हैं, यानी अब इस गुण को हम एक गतिविधि द्वारा समझेंगे, एक प्रैक्टिकल करेंगे इसके लिए हम। ठीक है, अब क्या लिखा है, बैटरी, बल्ब व तार को दिए गए चित्र के अनुसार जोड़कर परिपथ बनाएँ। अब ये देखिए, ये आपका एक परिपथ बन गया। ये देखिए बैटरी, बैटरी को हमने तार और बल्ब से जोड़ लिया, ठीक है। ये देखिए दोनों तरफ तार लगा, एक तरफ बल्ब लगा दिया। अब क्या है, ए और बी दोनों में कर लिया हमने सेम सेम, बैटरी लगाई, बैटरी में बल्ब लगा दिया तार के अनुसार। अब क्या लिखा, परिपथ के ए व बी है ना सिरों को जोड़कर जाँच करें कि बल्ब जला या नहीं जला। तो अब आपको ये जोड़ के देखना है कि बल्ब जलेगा या नहीं जलेगा। अब बारी बारी से तालिका में दिए गए प्रति एक पदार्थ को ए और बी के बीच में जोड़ें और देखें कि परिपथ में लगा बल्ब जला या नहीं, तालिका में लिखें। अब देखिए, अब आपको ना इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें लगानी है। अब देखिए आपका क्या है, ये सेल लिया आपने, यानी बैटरी ली, एक तरफ तार लगाया, दूसरी तरफ लगाया, यहाँ बल्ब लगा के दूसरी तरफ, अब दो तरफ तार हो गए। अब अगर देखिए ये जो आपने बल्ब लगाया, ठीक इधर तार लगाया, इधर तार लगाया, फिर आपने बैटरी लगाई, इधर तार लगाया। अब अगर आप इन दोनों तारों को जोड़ देते हैं तो ये बल्ब अपने आप जल जाएगा। लेकिन अगर आप इनको नहीं जोड़ेंगे तो बल्ब नहीं जलेगा। लेकिन अगर आप इनके बीच में कुछ गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, यानी वो चीज़ें जो सुचालक हैं विद्युत की, उनको लगाते हैं और दोनों तार एक दूसरे से यहाँ इधर भी और इधर भी दोनों तरफ जोड़ देते हैं तो ये जल जाएगा। और अगर आप सुचालक नहीं लगाएँगे तो ये नहीं जलेगा, यानी अगर आप कुचालक लगाएँगे तो ये नहीं जलेगा। तो अब इन्होंने बोला यहाँ बीच में पहले एक बार आप लोहे की कील लगाएँ, तो बताएँ लोहे की कील से बल्ब जलेगा कि नहीं जलेगा, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, हाँ बल्ब जल जाएगा। क्या लिखेंगे, ठीक है, बल्ब जल जाएगा। अब आपको लगाना है कोयला, तो बताइए कोयले से बल्ब जलेगा, तो कोयले से बल्ब नहीं जलेगा। तो आप यहाँ क्या लिख देंगे, नहीं। तो यहाँ आप लिखेंगे हाँ और यहाँ आप क्या लिखेंगे, नहीं। अब ये चीज़ें अगर आपके पास हो ना तो आप करके देख लेंगे, उससे भी आपको एक उदाहरण हो जाएगा कि बल्ब जलेगा या नहीं जलेगा। छोटे-छोटे तार लेंगे आप और किसी बड़े को अपने साथ बैठाएँगे, ठीक है, ताकि वो आपकी मदद कर सके। क्योंकि अगर, अगर आपने मान लीजिए कोई बड़ा तार ले लिया और अगर मतलब कभी आपके चोट लग जाए है ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हम्म, तो आप मम्मी पापा में से या बड़े भाई बहन में से किसी को अपने साथ बैठा लेंगे और उसके बाद ये एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि देखिए जब आपको एक्सपेरिमेंट करते हैं ना तो उससे आपको ज़्यादा सीख मिलती है। हम्म, लेकिन किसी बड़े की प्रेजेंस में, ओके। चलिए अगला आपका देखिए क्या लिखा है कि एल्युमिनियम तार, अगर आप एल्युमिनियम का तार लगाएँगे तो बल्ब जलेगा कि नहीं जलेगा, बताइए जल्दी से। हाँ जल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप तांबे का तार लगाएँगे तो क्या जलेगा, तो भी जल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लगा देंगे कि आप इन सब तरह से तीनों में लगा देंगे कि हाँ इन सबसे जल जाएगा, ठीक है। तो लोहे की कील से जल जाएगा, कोयले से नहीं जलेगा, एल्युमिनियम के तार से जल जाएगा और तांबे से भी जल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से कर लेंगे। अब आपने इसे बना लिया है तो आप ये टेबल को भर लेंगे। अब उसके बाद यहाँ देखिए क्या लिखा है, यहाँ तक हम लोग ने कर लिया था। हम्म, अब लिखा है, जिन पदों और जिन पदार्थों में विद्युत का प्रवाह होता है, यानी कि वो पदार्थ जिनके अंदर से बिजली गुजर सकती है, ये विद्युत के सुचालक कहलाते हैं, जो कि मैंने अभी आपको पहले ही बता दिया। विद्युत के सुचालक का मतलब था गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जिसके अंदर से बिजली पार हो जाए। हम्म, और इसके विपरीत जिन पदार्थों में से विद्युत का प्रवाह नहीं होता है, यानी जिनके अंदर से विद्युत नहीं पार होती है, ये विद्युत के कुचालक कहलाते हैं, यानी बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, सामान्य सामान्यतः धातु विद्युत के सुचालक होते हैं, यानी ज़्यादातर जो धातु होते हैं वो विद्युत के सुचालक होते हैं, यानी उनसे बिजली पार हो जाती है। ठीक है, और अधातु विद्युत के कुचालक होती है, यानी वो चीज़ें जो अधातुओं में आती हैं वो हमेशा विद्युत के कुचालक होती है, यानी उसके अंदर से विद्युत पार नहीं होती, वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती है। हम्म, परंतु ग्रेफाइट ऐसी अधातु है जो विद्युत की सुचालक है। अब देखिए ये क्वेश्चन आपके पेपर में एक नंबर में आ सकता है कि ऐसी कौन सी अधातु है कि जो मतलब धातु नहीं है और उसके बावजूद वो विद्युत की सुचालक है, यानी मेटल ना होने के बावजूद वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। ये आपको बताना है कौन सी है, तो आप बता सकते हैं ग्रेफाइट है। हम्म? अब यहाँ लिखा उष्मा चालक, ठीक है, उष्मा चालकता। अब यहाँ पे क्या लिखा है देखिए, पिंकी की मम्मी कढ़ाई में हलवा बना रही थी, तभी दरवाजे की घंटी बजी। अब क्या हुआ, पिंकी की मम्मी हलवा बना रही थी तो क्या बजी, दरवाजे की घंटी बजी। वे चम्मच को कढ़ाई में ही छोड़कर दरवाज़ा खोलने चली गई। अब उन्होंने क्या करा, चूल्हा जल रहा है, उसी में ही कढ़ाई में चम्मच डाल के वो चली गई दरवाज़ा खोलने के लिए। वापस लौटकर उन्होंने जैसे ही चम्मच पकड़ी, यानी उन्होंने जैसे ही चम्मच को पकड़ा तो उनकी चीख निकल गई। क्यों? क्योंकि वो चम्मच जो है वो जल चुका था, यानी वो गर्म हो चुका था। किसकी वजह से? चूल्हे की गैस की वजह से, है ना। विद्युत सॉरी धातु के एक सिरे को गर्म करने पर उष्मा गर्म सिरे से ठंडे की ओर स्थानांतरित होती है। अच्छा एक बात और भी अब देखिए, यहाँ पे एक कढ़ाई है, हम्म, चम्मच तो इतनी दूर भी था, ठीक है, और चूल्हा तो यहाँ जल रहा था, अब गर्म होता तो यहाँ तक होता, ये हिस्सा क्यों गर्म हुआ? तो क्या होता है कि जो उष्मा यानी कि जो हीट है ना, वो ठंडे से गर्म की तरफ भागती है, इसलिए जब वो यहाँ तक गर्म हो गया था तो धीरे धीरे जब उनके हाथ में नहीं था तो वो ये हिस्सा भी गर्म होने लगा। ओके, तो ये चीज़ यहाँ आपको बताया कि वो जो है गर्म से गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर स्थानांतरित होती है, यानी कि चलती है, इसलिए धातु उष्मा सुचालक होती है, यानी कि जो धातु है वो उष्मा के भी सुचालक होती है, यानी कि जो आपके मेटल्स हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के साथ साथ गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी होते हैं। अधातु में ऊषा उष्मा चलन नहीं होता, वे उष्मा के कुचालक होते हैं। यानी कि अब आपको एक बात बिल्कुल क्लियर हो गई कि जो चीज़ गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगी वही चीज़ गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी होगी, यानी जो चीज़ बत्ती जिसके अंदर से पार हो जाएगी, लाइट जिसके अंदर से, करंट जिसके अंदर से पार हो सकता है, उसके अंदर से गर्मी भी पार हो सकती है। ओके, चलिए तो अब आपके यहाँ तक मैं उम्मीद करती हूँ आपको worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, या इससे पहले आप इस worksheet को एक बार दोबारा देखें, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ सके। चलिए अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो अब आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं, तो आपका पहला प्रश्न क्या लिखा है, तवा लोहे का बना होता है, ठीक है, जबकि उसके हैंडल पर लकड़ी लगी होती है, ऐसा क्यों? ठीक है, तो अब आपको बताना है कि तवा जो है वो तो लोहे का होता है, लेकिन उसकी जो हैंडल होती है वो लकड़ी की क्यों होती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि क्यों होती है। तो आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि तवा जो है वो लोहे का बना होता है जबकि उसके हैंडल पर लकड़ी लगी होती है, ठीक है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लोहा जल्दी गर्म हो जाता है और लकड़ी उष्मा की कुचालक है, यानी कि वो उसमें गर्म नहीं होती, ठीक है, इसी कारण वो गर्म नहीं होती तो पकड़ने के लिए आसानी रहती है। इसीलिए जो हैंडल होता है वो किसका होता है, लकड़ी का होता है, ठीक है। तो आप ये आंसर यहाँ से यहाँ तक पूरा लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो आपका देखिए दूसरा क्वेश्चन है, पिंकी की मम्मी चम्मच को पकड़ते ही क्यों चीखी, धातु के कोई तीन उपयोग लिखिए, ठीक है। अब आपको पहले बताना है कि पिंकी की मम्मी क्यों चीखी थी और उसके बाद धातु के कोई तीन उपयोग आपको लिखने हैं। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि पिंकी की मम्मी चम्मच को पकड़ते ही इसलिए चीखी क्योंकि वे धातु से बना था, ठीक है, और उष्मा के कारण गर्म हो गया था। क्योंकि आपने देखे होंगे कुछ चम्मच स्टील के ऐसे होते हैं जो पूरे ई टू जेड स्टील के होते हैं, उसमें हैंडल नहीं होता है प्लास्टिक वाला, है ना, तो इसलिए वो पूरी तरह से गर्म हो चुका था। अब लिखा है धातुओं के तीन उपयोग उपयोग बताए तो वो निम्नलिखित है, जैसे इनसे बर्तन बनते हैं, इनसे औजार बनते हैं, है ना, और इनसे हमारी गाड़ियाँ वगैरह भी बनती हैं, ठीक। तो इसके अलावा भी बहुत सारे इनके उपयोग हैं, आप लोग लिख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपका तीसरा क्वेश्चन है, विद्युत और ऊष्मा से के सुचालक किन्हें कहते हैं, परिभाषित कीजिए। यानी सिंपल सा ये है कि सुचालक किसे कहा जाता है, विद्युत और ऊष्मा के सुचालक किन्हें कहा जाता है, आपको सिंपल से डेफिनेशन देनी है, ठीक है। मैं डेफिनेशन के साथ कुछ उदाहरण भी दे दूंगी तो आप लोग उसे लिख लेंगे। चलिए पढ़ते हैं इसका आंसर। अब आपका देखिए ये इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे कि जिन पदार्थों में विद्युत और ऊष्मा का प्रवाह होता है ये विद्युत और ऊष्मा के सुचालक कहलाते हैं। जिसके अंदर से लाइट और हीट पास हो जाए यानी निकल जाए वो क्या कहलाते हैं, यानी जो उनको पार कर ले, है ना, वो आपके क्या कहलाते हैं, सुचालक कहलाते हैं। और जिनसे ना हो वो क्या कहलाते हैं, कुचालक कहलाते हैं, ठीक है। क्योंकि worksheet में सुचालक क्वेश्चन है तो हो सकता है पेपर में कुचालक का भी आ सकता है, ठीक, क्योंकि उन्होंने बताया है कुचालक को भी। हम्म, इसके अलावा उदाहरण मैंने अपने पास से दे दी, जैसा कि मैंने अभी आपसे कहा था, तो लोहा, तांबा, स्टील, एल्युमिनियम, है ना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनसे आपकी इलेक्ट्रिसिटी या फिर हीट पास हो जाती है। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपका यहाँ लास्ट क्वेश्चन दिया गया है कि सॉरी, यहाँ लिखा है देखिए क्या, नीचे दी गई सारणी में पदार्थों के नाम लिखें, उनके गुणों के आधार पर सही या गलत के निशान लगाएँ और बताएँ कि वह पदार्थ धातु है या अधातु है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि जो देखिए जो धातु होगा ना वो चमकेगा भी, हम्म, और उसके अंदर से चीज़ें भी आर पार हो सकती हैं, उसमें मतलब ठोसपन भी होगा, है ना, और उसके बाद उसके अंदर से आवाज़ भी आएगी, उसके अंदर से गर्मी भी पास होगी, उसके अंदर से बिजली भी पास हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या है कि वो धातु है, ठीक। तो अब आप यहाँ पे कर सकते हैं कि कौन चीज़ धातु है और कौन चीज़ अधातु है, ठीक। लेकिन आपका ये सारे आप कर सकते हैं कि लोहा जो है वो धातु है, तांबा जो है धातु है, कोयला और कार्बन छड़ी अधातु है, हम्म, उसके बाद एल्युमिनियम धातु है। तो ये सब आप कर सकते हैं, जो भी धातु है वो सारे ठीक हो जाएंगे और जो अधातु है वो सारे रॉन्ग हो जाएंगे। लेकिन सिर्फ इसमें कार्बन छड़ जो है, यानी कि आपकी जो पेंसिल की नोक होती है वो होती तो अधातु है, लेकिन उसके बावजूद उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है, यानी कि विद्युत लाइट जो है वो पार हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि अभी आप ऊपर पढ़ के आए ना कि उसके जो ग्रेफाइट है वो अधातु होने के बावजूद अपने अंदर से गुड मतलब इलेक्ट्रिसिटी को पार कर सकता है, ठीक। तो इस वजह से यहाँ पे आप इसका टिक लगा लेंगे, बाकी सब पे आप रॉन्ग लगाएंगे। तो चलिए इस तरह से आपकी worksheet पूरी होती है। आज की वीडियो को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.